तो Deadpool and Wolverine के टीजर का क्रेज अभी बहुत ही ज्यादा है फैंस के बीच में, और इसका सबूत आप Marvel के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। उस टीजर में कितने ज्यादा व्यूज आए हैं और इसीलिए सब इस टीजर के बारे में बात करते नहीं थक रहे। और इस टीजर को जितनी बार देखो कुछ नई डिटेल मिल ही जाती है। और आज मैं आपको ऐसे ही हिडन डिटेल और कुछ Cameos के बारे में बताऊंगा जो शायद आपसे मिस हो गए होंगे या आप मुझसे बड़े Marvel फैन हो, आपको पता चल गया होगा पहले से। तो जो भी हो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं Hulk पे, क्योंकि कुछ लोगों का कहना है कि इस मूवी में Hulk भी होने वाला है, क्योंकि इस टीजर में Deadpool एक जगह बैठा हुआ रहता है और उसके आसपास कुछ दांत वगैरह निकले रहते हैं जो कि एक बेड था। और ऐसा ही सेम बेड थॉर रैग्नारोक में Hulk यूज करता था जब वो सकार पे था। और यही एक रीजन नहीं है, एक और रीजन है, वो है वुल्वरीन। और जैसा कि ये डिज्नी की पहली आर रेटेड मूवी है जिसमें खून खराबा भर के दिखाया जाएगा, तो हो सकता है हमें वुल्वरीन और Hulk की फाइट दिखा जाए। हाँ, पर हमारा वाला Hulk तो पप्पू निकल गया, बट नो टेंशन, टीजर में एक और हिंट है। टीजर के लास्ट में Deadpool के बगल में यहाँ Secret wars का कॉमिक्स का पेज रखा हुआ होता है, उसमें तो सबने गौर किया और उसके बारे में खूब बात की, पर उसके ऊपर जो कोल्ड ड्रिंक की बोतल थी उसके ऊपर शायद ही किसी का ध्यान गया होगा, और वो the incredible Hulk वाली बोतल है जिसे स्टैनली भी पीते हैं। इससे हमें हिंट मिल जा रहा है कि हमें इनक्रेडिबल वाला Hulk देखने को इस मूवी में मिल सकता है। और इनक्रेडिबल Hulk और वुल्वरीन की फाइट करा दे तो फैन सर्विस वाली बात हो जाएगी, क्योंकि कॉमिक्स में जब भी वुल्वरीन और Hulk मिलते हैं बहुत ही ब्रूटली फाइट करते हैं। उसके बाद कुछ Marvel फैंस का कहना है कि इसमें जो वर्ल्ड दिखाया गया है वो दरअसल बैटल वर्ल्ड है जो कि Secret wars में थी, और ये मे भी हो सकता है और मे भी नहीं। और अगर हुआ तो ये मूवी बहुत ही औसम होगी और इसके अंदर हमें बहुत अलग अलग तरह के विलन्स और हीरो देखने को मिल सकते हैं। और नहीं भी हुआ तो बहुत ही अच्छा, क्योंकि Marvel उसे Secret wars के लिए बचाएगा। और अगर आपने कॉमिक्स की Secret wars पढ़ी है तो आपको पता ही होगा इसमें सबसे बड़ा रोल बैटल वर्ल्ड का ही है। दरअसल इस स्टोरी में Doctor Doom इंकर्जन का फायदा उठाकर एक बैटल वर्ल्ड नाम की दुनिया बनाता है जिसके अंदर वो हीरो और विलन सबको ले लेता है और वो उसका गॉड बन जाता है। और यही बैटल वर्ल्ड Secret wars का मेन पॉइंट है। तो अगर Marvel Deadpool and Wolverine में उसका यूज कर लेता है तो Secret wars के लिए उन्हें कुछ और ही करना पड़ेगा, जो कि मुझे नहीं लगता Marvel ये करेगा। और ट्रेलर को देख के ये तो समझ में आ गया है कि ये इंसान वुल्वरीन ही है, बस वो व्हाइट टक्सीडो सूट में है। और ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आप Deadpool की कॉमिक पैच को देखोगे तो वहां बताया जाता है कि Deadpool की हीलिंग फैक्टर थोड़ी कम हो गई है और उसकी आंख में चोट लग जाती है, जिसकी वजह से वो अपने आंख में पैच पहनता है और वो व्हाइट टक्सीडो पहनकर माद्रीपुर में घूमता है और साथ ही साथ अपना काम भी करता है और वो क्रिमिनल्स के साथ डील भी करता है। और वो ये गेटअप इसलिए लेता है कि उसे कोई पहचाने ना। तो शायद इस मूवी में भी उसी टाइमलाइन को एक्सप्लोर किया जाएगा। और वुल्वरीन जहाँ बैठा है उसके एनवायरनमेंट को देख के भी ऐसा लग रहा है कि ये वही स्टोरी हो सकती है। और जैसा कि Deadpool अब टीवीए के लिए काम कर रहा है तो Deadpool इस यूनिवर्स में जाकर लोगन को लेके आ गया, उससे लड़ेगा। और डिटेल ये नहीं है कि ये वुल्वरीन है और ये व्हाइट टक्सीडो में, डिटेल ये है कि बहुत लोगों का कहना है कि ये वुल्वरीन hugh jackman वाला नहीं, डैनियल रेडक्लिफ वाला वुल्वरीन हो सकता है। और इसके रूमर भी बहुत दिनों से आ रहे थे कि डैनियल रेडक्लिफ वुल्वरीन का रोल भी कर सकते हैं, और वो ये रोल करे तो मुझे कोई प्रॉब्लम भी नहीं है क्योंकि वो बहुत ही अच्छे एक्टर है। और क्योंकि इस मूवी में बहुत सारे वेरिएंट्स दिखाए जाएंगे तो हो सकता है ये भी उसके एक वेरिएंट हो। और जैसा कि मैंने अभी कहा, इस मूवी में Deadpool and Wolverine के बहुत सारे वेरिएंट्स भी हमें देखने को मिलेंगे। और हमने लीक्स में देखा भी है कि एक सामुराई Deadpool भी है, पर इस ट्रेलर में आपने गौर किया, इस ट्रेलर में हमें अलग अलग Deadpool दिखाए गए हैं। हाँ, उसका फेस नहीं दिखाया गया, पर एक जगह Deadpool छोटे छोटे गन्स को चलाता है, जो कि Deadpool का स्टाइल बिल्कुल भी नहीं है। वो या तो कटाना चलाता है या तो गन। और इस शॉट में गौर करने की बात यह है कि Deadpool के ग्लव्स अलग डिजाइन के हैं और दूसरे सीन में Deadpool के ग्लव्स अलग डिजाइन के हैं, तो ये दोनों अलग अलग Deadpool हो सकते हैं। और सबसे ज्यादा चांसेस है ये Lady Deadpool हो सकती है। और मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसके भी रूमर्स बहुत दिनों से आ रहे थे और इसका रोल शायद टेलर स्विफ्ट या ryan reynolds की वाइफ कर सकती है। I don't know, ये भी रूमर ही है। और टीजर को देख के लग रहा है कि हमें यहाँ Marvel के बहुत सारे कैरेक्टर्स के Cameos देखने को मिल सकते हैं। और जैसा कि हमने लीक्स में देखा है कि इस मूवी में सेबरटूथ होने वाला है, और मैंने उसे Cameos में क्यों रखा क्योंकि उसके अगले ही लीक में हमें Deadpool के हाथ में सेबरटूथ का सर दिखा था, तो हो सकता है वो कुछ ही मिनट के लिए स्क्रीन में आए, उसके बाद Deadpool उसे भी मार दे। और जैसा कि टीजर के लास्ट में हमें Secret wars के कॉमिक के कवर को दिखाया गया था और उसमें हमें Doctor Doom दिखा था, तो हो सकता है कि मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें Doctor Doom का हिंट या Doctor Doom को ही दिखा दिया जाए। और मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि पूरा इंटरनेट अभी बोल रहा है कि Deadpool Marvel को बचाने वाला है, और Deadpool ने भी खुद कहा है
अपुनेच है Marvel का भगवान।
तो हो सकता है इस मूवी के जरिए Marvel अपने अगले प्रोजेक्ट को सेटअप कर रहा है। उसके बाद हमें मोबियस इस मूवी में दिख सकता है। हाँ मुझे पता है इस टीजर में हमें पैराडॉक्स दिख चुका है, तो मोबियस का सवाल ही नहीं बनता, मगर जैसा कि हमने टीजर में देखा Deadpool टीवीए वालों को ही मार रहा है, तो हो सकता है मोबियस जैसे Loki के पास आया था और उसे समझाया था, वैसे Deadpool के पास भी आए और उसे बताए कि हम यहाँ क्या करते हैं, क्या सच है। और उसके बाद हमें दिख सकता है Loki. जी हाँ, और जैसा कि इस मूवी में टीवीए भी होने वाला है, तो क्या हो हमें Loki भी देखने को मिल जाए। और अगर हमें इस मूवी में Loki देखने को मिल जाए तो वो फैन सर्विस हो जाएगी। एंड I hope हमें इस मूवी में Loki का कुछ ना कुछ तो दिखे। कैमियो की बात कर रहा हूँ मैं, और डिटेल्स और Cameos की बात करते रहे तो वो बात तो चलती ही रहेगी, पर अगले वीडियो के लिए भी तो कुछ बचाना है। तो चलिए ये वीडियो यहीं तक, और आपको Deadpool and Wolverine के कुछ और डिटेल्स पता है तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताएगा। और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे भी देख सकते हैं, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और वो स्क्रीन में भी फ्लैश होता होगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।